तो इस फिल्म की शुरुआत में हम टेलर और उसकी गर्लफ्रेंड मॉगट को देखते हैं, जो कि साथ में एक बहुत ही एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट में रॉयल डाइनिंग एक्सपीरियंस के लिए जा रहे थे, जहां इनके साथ हम एक अमीर बिजनेसमैन और एक अमीर कपल रिचर्ड और एनी को भी देखते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक फूड क्रिटिक लिलियन और उसका एडिटर भी आते हैं, जिनके रिव्यूज की वजह से यहाँ पर कई सारे रेस्टोरेंट्स में ताला लग चुका था। आखिर में इन सभी को एक मूवी स्टार जॉन और उसकी असिस्टेंट भी ज्वाइन करती है, जिसके बाद इन लोगों को एक शिप के जरिए एक अनजान आइलैंड पर ले जाया जाता है, जहां रेस्टोरेंट की तरफ से एल्सा नाम की एक लेडी इन सभी का स्वागत करती है। पर यहाँ पर वो टायलर के साथ मॉगट को देखकर हैरान हो जाती है, लेकिन इससे पहले वो टायलर से इसके बारे में कुछ पूछ पाती, उससे पहले ही टायलर उसकी बात को काट कर कहता है कि वही टायलर के साथ यहाँ आने वाली थी। हालांकि फिर एल्सा इन सभी को इस आइलैंड में घुमाती है, जहाँ की चीजों को देखकर ये सभी बहुत खुश होते हैं। इसके बाद एल्सा उन सभी से कहती है कि शेफ स्लोविक उनसे शाम को डिनर के दौरान मिलेंगे। अब कुछ देर बाद जब शाम होती है तो सभी खाना खाने के लिए आते हैं, जहां एक किचन में ढेर सारे शेफ काफी ध्यान से और पैशन के साथ सभी डिशेस प्रिपेयर कर रहे होते हैं। तभी वहां पर शेफ स्लोविक आते हैं, जिसे एल्सा मॉगट के बारे में बताती है। अब दरअसल इस जगह पर आने की बुकिंग एक साल पहले से ही की गई थी, तो उसी वक्त टायलर ने अपनी और अपनी गर्लफ्रेंड के लिए दो सीट्स बुक करवाई थी, पर अब तक टायलर का उससे ब्रेकअप हो चुका है, इसीलिए वो मॉगट को अपने साथ यहाँ ले आया। मतलब कि मॉगट की जगह पर किसी और को यहाँ पर होना चाहिए था, जिस बात को जानकर स्लोविक पहले तो काफी गुस्सा होता है, पर अब वो कुछ भी नहीं कर सकता था। इसीलिए वो सबको बताता है कि खाना आपको छह कोर्सेज में सर्व किया जाएगा, साथ ही किसी को भी उस डिशेस की फोटो खींचने से भी मना किया जाता है, जो कि यहाँ का नियम था। हालांकि अब इन सभी के सामने पहले कोर्स को पेश किया जाता है, जिसका स्वाद सभी को काफी अच्छा लगता है, लेकिन मॉगट को वो डिश बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। और अब इसके बाद स्लोविक सभी के सामने एक और डिश लाता है, जिसकी खूबियां बताते हुए वो कहता है कि एक अच्छी डिश को प्रिपेयर करने के लिए कई सारे शेफ्स की मेहनत लगती है और इन्हीं डिशेस में से एक डिश ये है। यहाँ स्लोविक की बातों को सुनकर टायलर काफी इमोशनल हो जाता है और रोने लगता है, जो बात मॉगट को काफी बचकानी लगती है। अब तीसरे कोर्स के तौर पर इन सभी के सामने थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में कई सारी चटनी सर्व की जाती है, लेकिन उसके साथ खाने के लिए कुछ और नहीं था, जो बात वहां पर बैठे सभी लोगों को काफी अजीब लगती है। और यहाँ एक अमीर बिजनेसमैन इन चटनी के साथ ब्रेड खाने के लिए मांगता है, पर यहाँ पर कोई भी उसकी बात नहीं सुन रहा था, तो वो बिजनेसमैन इस रेस्टोरेंट को बंद करवाने की धमकी देता है, क्योंकि वो इसके ओनर को अच्छे से जानता था। पर यहाँ पर एल्सा उसे कहती है कि उन्हें यहाँ पर चुपचाप सिर्फ वही खाना पड़ेगा जो कि उन्हें खाने के लिए दिया जा रहा है। अब यहाँ पर मॉगट भी कुछ नहीं खा रही होती है, तो स्लोविक उसे ना खाने की वजह पूछता है, जिस पर वो कहती है कि उसे उसकी मन की डिश खाने को नहीं दिया जा रहा है, इसीलिए वह यहाँ पर कुछ भी नहीं खाएगी। अब इस बात को सुनकर स्लोविक एक बूढ़ी औरत के पास चला जाता है, जो कि मेहमानों की तरह ही हर डिशेस को टेस्ट कर रही थी।
इसी दौरान हम देखते हैं कि मोगट बार बार रिचर्ड को देख रही थी, जिसके बारे में उसकी बीवी एनी भी उससे पूछती है, लेकिन रिचर्ड उसकी इस बात को टाल देता है, जिसके साथ ही इन सभी के सामने अगले कोर्स को पेश किया जाता है, जिसे स्लोविक ने मेमोरी का नाम दिया था। यहाँ स्लोविक सभी से बताता है कि ये बूढ़ी औरत उसकी माँ है, जिन्हें उसके पिता काफी मारा करते थे और इसी तरह एक दिन अपनी माँ को बचाने के लिए स्लोविक ने अपने पिता के गले में कैंची को स्टैब कर कर उन्हें मार डाला। जो बात सभी को एक कहानी लगती है, क्योंकि स्लोविक ने इस डिश की प्रेजेंटेशन बिल्कुल उसी की बताई गई इस कहानी की तरह ही किया था। जिसके बाद सभी गेस्ट को खाने के लिए टाकोस दिए जाते हैं, जिनमें सभी के टाकोस में कुछ न कुछ बना हुआ था, जैसे कि लिलियन के टाकोस पर पहले तो रिव्यू किए गए रेस्टोरेंट की तस्वीर थी, तो जॉन के टाको पर उसकी एक सुपर फ्लॉप मूवी का पोस्टर था, वहीं तीनों बिजनेसमैन के टाको पर उनके उस इलीगल अकाउंट की डिटेल थी जिनके जरिए उन्होंने कई सारे फ्रॉड किए थे। हालांकि इसे देखकर एक बिजनेसमैन एल्सा से गुस्से में इस बारे में पूछता है, लेकिन एल्सा उसे कहती है कि उसे इस बारे में कुछ भी नहीं पता। इसी बीच रिचर्ड के टाको में हम देखते हैं कि उसकी तस्वीर एक लड़की के साथ बनी हुई थी, जिसके बारे में एनी उससे पूछती है, मगर रिचर्ड उसे कह देता है कि उसे इस बारे में कुछ भी नहीं पता। इसके बाद हमें टायलर का टाको दिखाया जाता है, जिसमें उसकी तस्वीर डिशेस की फोटो लेते हुए बनी हुई थी। अब दरअसल यहाँ का रूल था कि कोई भी यहाँ के डिशेस की फोटो नहीं लेगा, लेकिन टायलर इसके बावजूद भी डिशेस की फोटो चुपके से ले रहा था। अब यहाँ पर अपने टाको को देखकर वो समझ चुका था कि स्लोविक ने उसकी चोरी को पकड़ लिया है, इसीलिए टायलर उससे माफी मांगना चाहता था। अब क्योंकि मॉगट टायलर की इन बेवकूफी भरी बातों से तंग आ चुकी थी, इसीलिए वो गुस्सा होकर वॉशरूम चली जाती है, जहां उसे स्लोविक मिलता है, जो कि उसे पूछता है कि आखिर वो कौन है। तो इस पर वो उसे अपना नाम मॉगट बताती है, जिसके जवाब में स्लोविक उसे कहता है कि उसे यहाँ नहीं होना चाहिए था और इतना कहकर वो यहाँ से चला जाता है। फिर स्लोविक सभी के सामने अगली डिश को पेश करता है, जिसे जेरेमी नाम के एक शेफ ने बनाया था। लेकिन यहाँ पर अचानक से स्लोविक का पूरा रवैया बदल जाता है और वो जेरेमी से कहता है कि वो बहुत ही बुरा शेफ है। फिर वो जेरेमी से उसे खुद की जान लेने के लिए कहता है और जेरेमी बिल्कुल ऐसा ही करता है और यहाँ पर जेरेमी खुद को शूट कर लेता है। अब ये सब देखकर वहां पर मौजूद सभी लोग बुरी तरह से डर जाते हैं, लेकिन स्लोविक हंसते हुए सभी से कहता है कि ये शो का हिस्सा है, मतलब कि यहाँ पर ये जो कुछ भी हुआ था ये असली नहीं था। जिसके बाद सभी लोग वापस से अपनी अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। हालांकि ये सब देखकर रिचर्ड अभी भी डरा हुआ था और क्योंकि उसे यहाँ पर कुछ सही नहीं लग रहा होता तो वो यहाँ से बाहर जाने की कोशिश करता है, लेकिन एल्सा उसे ऐसा करने से मना करती है, पर रिचर्ड उसकी एक भी नहीं सुनता और बाहर जाने की कोशिश करता है। तभी वहां के गार्ड उसे जबरदस्ती पकड़कर उसकी उंगलियों को काट देते हैं, जो देखकर सभी लोग डरे होने के साथ साथ काफी हैरान थे। अब उन सभी को उनकी सीट्स पर जबरदस्ती बिठाया जाता है और स्लोविक सभी को धमकी देते हुए कहता है कि अगर किसी ने बाहर जाने की कोशिश की तो उसके साथ इससे भी बुरा हो सकता है। पर टायलर को इन सभी घटनाओं से कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था और वो बहुत ही मजे से अपनी डिश को एंजॉय कर रहा था।
इसी दौरान मॉगट को बताया जाता है कि स्लोविक उससे किचन में मिलना चाहता है, इसीलिए वो उससे मिलने के लिए जाती है, जहां स्लोविक उससे एक बार फिर से पूछता है कि आखिर वो कौन है, क्योंकि उसे पता है कि वो मॉगट नहीं है। और साथ ही वो मॉगट को ये भी बताता है कि आज सभी लोग यहाँ पर मरने वाले हैं और क्योंकि वो यहाँ पर आ चुकी है तो उसका मरना भी तय है। लेकिन यहाँ पर स्लोविक मॉगट से कहता है कि वो डिसाइड कर सकती है कि वो कस्टमर के साथ मरेगी या फिर स्टाफ के साथ, पर यहाँ पर मॉगट को समझ नहीं आता है कि आखिर वो क्या जवाब दे, जिस पर स्लोविक उसे सोचने के लिए पंद्रह मिनट का टाइम देता है। इसके बाद वो बाहर जाकर सभी से बताता है कि उन सभी के लिए अगली डिश की प्रिपरेशन चल रही है, तो तब तक के लिए वो सभी से कहता है कि वो उससे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, जिस पर सभी लोग सिर्फ उससे ये जानना चाहते थे कि आखिर वो उन लोगों के साथ ये सब क्यों कर रहा है। जिस बात का जवाब देते हुए स्लोविक बताता है कि उन सभी के यहाँ पर मौजूद होने की अलग अलग वजह हैं, जैसा कि लिलियन और उसकी एडिटर ने कई सारे रेस्टोरेंट्स बंद करवाए थे जिससे कई लोगों की जिंदगियां खराब हुई थी। साथ ही वो रिचर्ड और एनी के बारे में बताते हुए कहता है कि उन दोनों ने स्लोविक की बनाई हुई कई सारी अच्छी डिशेस खाई हुई हैं, मगर उन्हें ना तो एक भी डिश याद है और ना ही उन्हें बनाने वाला शेफ, जो कि एकदम सच बात होती है और उन्हें सच में याद नहीं होता है, जो कि एक शेफ की सबसे बड़ी इंसल्ट होती है। इसी वजह से वो सभी लोग आज यहाँ पर मौजूद हैं। अब इन्हीं सभी के बीच स्लोविक सभी को इस रेस्टोरेंट के ओनर के बारे में भी बताता है, जो अक्सर होटल के मेन्यू में कुछ न कुछ कमी निकालते हुए उसे बदलवाता रहता था। इसलिए उसने रेस्टोरेंट के ओनर को पानी के ऊपर हवा में लटकाए रखा था, जिसके बाद वो उसे पानी में डुबाकर मार देते हैं, जो देखकर सभी लोग स्लोविक से बुरी तरह डरने लगते हैं। और अब क्योंकि पंद्रह मिनट पूरे हो चुके थे तो मॉगट स्लोविक से मिलने के लिए जाती है, जहां वो उसे रिवील करती है कि असल में वो एक प्रोस्टिट्यूट है जिसका असली नाम एरिन होता है, और वो टायलर के साथ ही इसलिए यहाँ पर आई थी क्योंकि उसने एरिन को काफी अच्छे पैसे दिए थे। अब स्लोविक टायलर से इस बारे में पूछता है, जो कि स्लोविक को बताते हुए कहता है कि उसका हमेशा से इस रेस्टोरेंट में खाना खाने का सपना था, इसीलिए उसने कई महीनों से इस रेस्टोरेंट में बुकिंग कराने की कोशिश की और क्योंकि उस वक्त उसकी एक गर्लफ्रेंड थी इसीलिए उसने दो सीट्स बुक करवाई थी। पर अब उसने टायलर से ब्रेकअप कर लिया था तो उसने एरिन को साथ चलने के लिए हायर किया, क्योंकि अगर किसी ने दो सीट्स बुक करवाई हैं तो उसे अकेले आने की परमिशन नहीं मिलती है, इसीलिए उसने ऐसा किया। यहाँ वो ये भी रिवील करता है कि उसे शुरुआत से ये भी बताया गया था कि यहाँ सभी लोग मरने वाले हैं, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर आया, जो बात सुनकर एरिन उस पर बुरी तरह से भड़क जाती है क्योंकि उसने अपने पागलपन के चलते उसे भी फंसा दिया था। हालांकि गार्ड उसको वापस से उसकी सीट पर बिठा देते हैं और यहाँ पर स्लोविक टायलर से कहता है कि वो उसे बचने का एक मौका जरूर देगा, जिसके लिए उसे खुद एक डिश बनानी पड़ेगी, जो अगर अच्छी हुई तो टायलर की जान बख्श दी जाएगी और अगर अच्छी ना हुई तो उसे खुद ब खुद अपनी जान देनी होगी। और अब ना चाहते हुए भी टायलर को स्लोविक के लिए एक डिश बनानी पड़ती है, पर स्लोविक को उसका स्वाद बिल्कुल भी पसंद नहीं आता।
इसीलिए वो टाइलर के कान में कुछ बोलता है और फिर टाइलर वहां से चला जाता है। साथ ही एरिन ने भी डिसाइड कर लिया था कि वो स्टाफ के साथ मरना चाहती है, इसीलिए स्लोविक उसे एक जगह पर ड्रम लाने के लिए कहता है, जिसे लेने के लिए जब एरिन जाती है तो उसे रास्ते में टाइलर की लाश फांसी पर लटकी हुई मिलती है, मतलब कि उसने सुसाइड कर लिया होता है। हालांकि एरिन वहां से आगे बढ़ जाती है। इधर जॉन स्लोविक से पूछता है कि आखिर वो यहाँ पर क्यों है, तो इस पर स्लोविक उसे बताता है कि शुरुआती दिनों में उसे सिर्फ एक छुट्टी मिला करती थी, लेकिन उस दिन स्लोविक ने जॉन की एक सुपर फ्लॉप घटिया मूवी देख ली, जिससे उसका पूरा एक्सपीरियंस और छुट्टी दोनों खराब हुए। और उसका मानना है कि एक आर्टिस्ट को अपनी आर्ट जिम्मेदारी के साथ पेश करनी चाहिए। लेकिन जॉन ने चंद पैसों के लिए उस मूवी को करना पसंद किया, जबकि उस मूवी की स्टोरी लाइन एकदम बकवास थी। वहीं दूसरी तरफ एरिन ड्रम लाने के बजाय उस पूरी जगह को एक्सप्लोर करने लगती है, जो करते हुए एल्सा उसे देख लेती है और वो एरिन को जान से मारने की कोशिश करती है, जिस हाथापाई में एरिन के हाथों से गलती से एल्सा का खून हो जाता है। और फिर वो एक दरवाजे से अंदर जाती है जो कि असल में स्लोविक का ऑफिस था, जहां उसकी कई सारी तस्वीरें लगी हुई थी और हम देख पाते हैं कि स्लोविक को कई सारे अवार्ड्स मिल चुके थे। लेकिन स्लोविक सभी फोटोज में जैसे गुस्से में लग रहा था, सिवाय एक फोटो को छोड़कर जिसमें कि वो अपने शुरुआती दिनों में बर्गर बना रहा था। अब यहाँ पर और देखने पर एरिन को एक रेडियो मिलता है जिससे कि वो कोस्ट गार्ड से संपर्क करती है और फिर वो वहां से ड्रम लेकर वापस रेस्टोरेंट में जाती है, जहां बातों ही बातों में स्लोविक उसे कहता है कि आजकल लोग खाना एंजॉय करना या पेट भरने के लिए नहीं खाते, बल्कि वो उस खाने को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, जिस वजह से जो काम शेफ्स को खुशी खुशी करना चाहिए वो प्रेशर में आके करते हैं और हाई सोसाइटी की ये चीज उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं। दरअसल यहाँ स्लोविक उस तरीके की बात कर रहा था जो शेफ अपनी डिश को रॉयल लुक देने में लगे रहते हैं। लोगों ने इस सिंपल से प्रोसेस को एकदम कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है और इसी चीज से उसे चिढ़ है। अब जब स्लोविक ये सब बातें कर ही रहा था कि तभी उसे पता चलता है कि यहाँ पर एक कोस्ट गार्ड ऑफिसर आने वाला है, इसीलिए वो सभी गेस्ट को धमकाते हुए कहता है कि कोई कुछ भी नहीं बोलेगा और अगर किसी ने कुछ बोलने की कोशिश की तो वो ऑफिसर को मारकर उन्हें भी फाइनल कोर्स के पहले ही मार देगा। अब ऑफिसर आकर सभी से पूछता है कि उसे यहाँ पर किसी के मर्डर होने की खबर मिली है, जिस पर स्लोविक बोलता है कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। कि तभी उस ऑफिसर की नजर जॉन पर पड़ती है जिसकी एक्टिंग का वो फैन था और वो उसका ऑटोग्राफ लेना चाहता था, इसीलिए जॉन ऑटोग्राफ के बहाने उसे हेल्प लिखकर एक नोट देता है, जिसे देखते ही ऑफिसर स्लोविक पर गन तान देता है, जो देखकर सभी लोग उसे यहाँ के हाल के बारे में बताने लगते हैं। लेकिन ऑफिसर की वो गन नकली थी और ये ऑफिसर नहीं बल्कि स्लोविक का एक शेफ था, और क्योंकि एरिन ने रेडियो का इस्तेमाल किया होता है इसीलिए स्लोविक उसे सजा देने का डिसाइड करता है। मगर यहाँ एरिन के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो स्लोविक से लड़ती है कि उसने कोई भी डिश खुश होकर नहीं बनाई है, जिस वजह से उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगा और वो अभी भी भूखी है। अब एरिन की इस बात को सुनकर स्लोविक उससे पूछता है कि वो आखिर क्या खाना चाहती है, जिस पर एरिन उसे बताती है कि उसे एक सिंपल अमेरिकन चीज बर्गर और फ्राइज खाना है। जो बात सुनकर स्लोविक बिना कुछ बोले किचन में जाकर उस बर्गर को बनाने में लग जाता है, जिस दौरान हम स्लोविक के चेहरे पर बिल्कुल वैसी ही खुशी देखते हैं जैसी कि उसके चेहरे पर शुरुआती दिनों में एक रोड साइड स्टॉल में बर्गर बनाते वक्त दिखती थी। मतलब कि वो तब तक ही खुश था जब तक वो इस दिखावे वाले फाइव स्टार या सेवन स्टार रेस्टोरेंट का शेफ नहीं बना था, जहां खाने के नाम पर सिर्फ दिखावा होता है और हर एक सिंपल चीज को खास बनाकर पेश किया जाता है, जैसे कि मानो उसे खाने के बजाय लोग घर पर सजा कर रखने वाले हों। हालांकि स्लोविक बर्गर और फ्राइज को प्रिपेयर कर कर एरिन को सर्व करता है, जिसे खाकर एरिन उसे कहती है कि उसे ये खाकर मजा आ गया। जो बात सुनकर स्लोविक काफी खुश होता है। हालांकि अगले ही पल एरिन बचे हुए बर्गर को अपने साथ घर ले जाने के लिए पूछती है, तो स्लोविक उसे वो बर्गर और फ्राइज पैक कर कर देता है और एरिन वहां से जाते वक्त टेबल पर एक टिप भी छोड़कर जाती है। यहाँ हम देख पाते हैं कि स्लोविक उसे जाने से नहीं रोकता है, जिसके जाने के बाद स्लोविक सभी को बताता है कि उनके सामने अब फाइनल कोर्स पेश किया जाने वाला है, जिसके लिए उन सभी लोगों को एक तरह का मार्शमेलो का कोट पहनाया जाता है। फिर सभी के सर पर चॉकलेट से बना हुआ क्राउन भी रखा जाता है। फिर रेस्टोरेंट के सभी खाने की चीजें वहां पर फैला दी जाती हैं और स्लोविक सभी से कहता है कि उन सब ने उसकी जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद कर दी है और इतना कहते ही वो उस जगह पर आग लगा देता है और उसके ऐसा करते ही स्लोविक समेत सभी स्टाफ और गेस्ट एक साथ जलना शुरू हो जाते हैं, जिस आग को बोट से जा रही एरिन भी दूर से देखती है और वो ये देखते हुए अपने बर्गर की एक बाइट लेती है, जिसके साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। अब दोस्तों अगर इस मूवी के बारे में बात करें तो स्लोविक कहीं ना कहीं इस एलाइट और हाई स्टैंडर्ड लिविंग से तंग आ चुका था और वो चाहता था कि वो पहले की तरह एक सिंपल सी लाइफ जिए, लेकिन इस शेफ की जॉब ने उसे इतना प्रेशराइज कर दिया था कि वो एक तरह से फ्रस्ट्रेट हो गया था, जिसके बाद ही उसने उन सभी लोगों से बदला लेने का प्लान बनाया जिन्होंने कभी ना कभी उसकी जिंदगी बर्बाद की थी या फिर जिन्हें उसकी आर्ट की कदर नहीं थी। साथ ही उसने एरिन को लास्ट में इसलिए जाने दिया क्योंकि वो एक तरह से यहाँ पर गलती से आई थी और सिर्फ वही थी जो कि मिडिल क्लास थी उस जगह पर। और साथ ही उसने स्लोविक को मौत से पहले वो पल जीने का मौका दिया जो वो अपनी पूरी जिंदगी में जीना चाहता था। वो सिर्फ बिना किसी प्रेशर के खुशी खुशी एक सिंपल सा खाना बनाना चाहता था जिसे खाने वाले का पेट और मन एक साथ भर जाए और वो उस खुशी को अपने कस्टमर के चेहरे पर देख सके। यही उसके लिए एक सच्चा अवार्ड होता, लेकिन अफसोस ऐसा ना हो सका। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो और अगर Video Pasand Aayi है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस करें।